हिंदुस्तान की धरती को तरह तरह की कुदरती खजानों का वरदान मिला है। हमारे धरती के अंदर ऐसी कीमती प्राकृतिक संपदा छुपी है जो हम सबकी सांझी है। लेकिन जहां हमें एक और यह वरदान मिला है, वहीं दूसरी ओर जनता इसके खजाने को कुछ गिने चुने लोग और उनकी निजी कंपनियां लूट रही है। इसकी एक शर्मनाक मिसाल nagpur के एक छोटे से गांव में सामने आई। प्राकृतिक संपदा से समर्पित nagpur के इस कोने की खूबसूरती का आज यह हशर कर दिया गया है।
nagpur ग्रामीण तहसील के तहत आने वाले खड़गांव में सैकड़ों एकड़ जमीन पर बसे क्रशर मशीन से सालों से जमीन से उत्खनन कर करोड़ों रुपए की गिट्टी निकालने का गोरखधंधा चल रहा है। इस पर आला अधिकारी की भी चुप्पी साधी होने से खनन माफिया धड़ल्ले से जमीन से उत्खनन का कार्य कर रहे हैं। सूत्रों ने बताया कि 30 से 35 सालों से यह धंधा चल रहा है। जिस क्षेत्र में यह खनन हो रहा है उस ग्राम पंचायत की अनुमति नहीं ली गई, जिसके कारण सरकार की आय भी डूब रही है। खड़गांव क्षेत्र से रोजाना सैकड़ों गाड़ियां अवैध तरीके से गिट्टी मुरुम की ढुलाई करते हैं। इस पर पटवारी व तहसील के आला अधिकारी भी कोई कार्रवाई नहीं कर रहे हैं, जिसके कारण धड़ल्ले से जमीन को काटने का काम चल रहा है। लावा में 3 तो खड़गांव में 34 क्रशर व्यवसायी है। ग्राम पंचायत लावा व खड़गांव ने दी जानकारी के अनुसार लावा में 3 व खड़गांव ग्राम पंचायत के तहत 34 क्रशर व्यवसायी बताए हैं, जिसमें लावा के 3 व्यवसायी ने पंचायत की अनुमति लेकर कर भी अदा की है। 2 क्रशर शुरू है। वहीं ग्राम पंचायत खड़गांव में बसे 34 व्यवसायिक है, जिसमें कुछ ने अनुमति ली है। ज्यादातर क्रशर व्यवसायी ने 5 साल से अनुमति रिन्यूअल नहीं की है। वहीं करीब 20 से 25 लाख का बकाया कर बाकी है। कुछ व्यवसायी ने कर भरने की जानकारी ग्राम पंचायत ने दी। वाड़ी, लावा, सावली, मावली, चिचोली, कलम्बी के लोग खड़गांव की ओर रोजाना प्रवेश करते हैं, लेकिन सड़क से कुछ ही दूरी पर क्रशर मशीन लगने से वहां से बड़ी मात्रा पर डस्ट व धुआं निकलता है। भारी मात्रा पर प्रदूषण होने से आने जाने वाले नागरिकों को परेशानी हो रही है। डस्ट के कारण दमा जैसी बीमारी हो रही है। प्राप्त जानकारी के अनुसार खड़गांव 34, लावा 3 क्षेत्र में करीब 37 व्यवसायी क्रेशर का व्यवसाय करते हैं, लेकिन ज्यादातर व्यवसायी ने अनुमति नहीं लेने से सरकार की आय डूब रही है। लावा ग्राम पंचायत के 3 क्रेशर व्यवसायी ने लावा ग्राम पंचायत ने अनुमति लेने की जानकारी ग्राम विकास अधिकारी विकास लाड़े ने दी, लेकिन खड़गांव ग्राम पंचायत क्षेत्र में बिना अनुमति के चल रहा यह धंधा सरकार की आय डुबा रहा है। 30 फीट तक जमीन का उत्खनन कर निकल रहे हैं। खड़गांव में लगी क्रशर मशीन द्वारा करीब 30 फीट गहरा खोदकर जमीन से गिट्टी निकाली जा रही है। खनिकर्म विभाग के नियमों का उल्लंघन हो रहा है। सालों से हो रहे इस अवैध धंधे पर कार्रवाई क्यों नहीं हो रही, यह सवाल है।
ज्यादातर क्रशर मशीन खड़गांव क्षेत्र में है। चौंतीस के करीब व्यवसायियों का नाम ग्राम पंचायत के दफ्तर में दर्ज है, लेकिन तीन चार ही व्यवसायिक ने ग्राम पंचायत से अनुमति ली है। बाकी लोगों ने पाँच साल से अनुमति को रिन्यूअल नहीं किया। करीब 25 लाख रुपए का कर अभी भी बकाया होने की जानकारी पंचायत ने दी। इस संदर्भ में तहसीलदार मोहन टिकले को पूछने पर बताया कि यह विभाग हमारे पास नहीं आता। खनिकर्म विभाग से जानकारी मांगने पर खनिकर्म अधिकारी ने जानकारी देने से मना कर दिया। नियमों के अनुसार तहसील से ही रॉयल्टी भरने व जमीन से उत्खनन करने की अनुमति दी जाती है। तहसीलदार मोहन टिकले ने ही लावा पंचायत क्षेत्र के क्रशर के लिए जाहिरनामा निकाला व रॉयल्टी दी है। यह विशेष है। खड़गांव के नागरिकों ने बताया कि खदान पर ब्लास्टिंग किया जाता है, जिनके वाइब्रेट से घरों को हादरा बैठता है। कुछ घरों को दरारें भी पड़ी है। खदानों के कारण गांवों को अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। खदान से निकली डस्ट खेती के फसल पर बैठने से फसल को भी नुकसान हो रहा है। खनिज उत्खनन करने के बाद माल वाहतुक करते समय भी किसी किसी गाड़ी के पास ही परवानगी होती है। वह महत्व का मुद्दा है वरिष्ठों के जेब भरने का। नियम के अनुसार ही अनुमति दी जाती है। जमीन से उत्खनन के लिए जब तहसीलदार की ओर से ग्राम पंचायत की ओर जाहिरनामा निकलता है, वह पंचायत को मिलते ही पंचायत के बैठक में उसे रखा जाता। सारी कंडीशन पर हम क्रशर से जमीन का उत्खनन करने की अनुमति दी जाती, वह भी एक साल के लिए। हर वर्ष रिन्यूअल करते हैं, जिसके माध्यम से पंचायत को आय भी होती है। ऐसी जानकारी ग्राम विकास अधिकारी लावा ग्राम पंचायत के अधिकारी विकास लाडे ने दी। बकाया कर नहीं भरा तो कार्रवाई करेंगे। बकाया कर का डिमांड भेजा है। बहुत से क्रशर वाले ने कर नहीं भरा है। करीब 20 से 25 लाख बकाया है। हर वर्ष रिन्यूअल भी नहीं किया गया। अब कर नहीं भरा व रिन्यूअल नहीं किया गया तो कार्रवाई करेंगे। ऐसी जानकारी खड़गांव ग्राम पंचायत के सचिव मानिक जाधव ने दी। खड़गांव परिसर में अंदाजन 35 कृषि व्यवसायी है। किसी ने रॉयल्टी भरी तो किसी ने नहीं भरी। अनुमति के लिए भी अर्जी लगाई गई है, ऐसा खड़गांव के पटवारी हेलोंडे ने कहा। ग्राम पंचायत को जानकारी नहीं, हम मुरुम की रॉयल्टी के लिए अनुमति देते हैं, वह भी 500 ब्रास तक। क्रशर मशीन से जमीन के उत्खनन करने के लिए जिलाधिकारी खनन विभाग से अनुमति लेना पड़ता है, तहसील से नहीं। तहसील कार्यालय आकर माइनिंग सेक्शन से जानकारी ली, ऐसा वक्तव्य nagpur ग्रामीण के तहसीलदार मोहन टिकले ने किया। INBCN NEWS के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।